हे फ्रेंड्स, देखिए आज की इस वीडियो में हम बहुत से ऐसे शेयर देखने वाले हैं जो ट्रेंडिंग में चल रहे हैं और बहुत न्यूज़ इनके रिगार्डिंग निकल के आ रही है और कुछ में अच्छी न्यूज़ है, कुछ में बुरी न्यूज़ भी है। सभी को देखेंगे हम क्या न्यूज़ है, क्या इनका फ्यूचर हो सकता है। चलिए शुरू कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को हिट करके ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। चलिए देखिए शुरू करते हैं। पहला शेयर देखेंगे हम टाटा स्टील। अगर हम इसके एक दिन के रिटर्न देखें तो माइनस में है 1.3% के। देखें अगर इसको हम पाँच दिन में तो पाँच दिन में भी माइनस में है। एक महीने में देखें तो यहाँ पर एक छोटा सा इसने पाँच परसेंट का रिटर्न कंपनी ने दिया है। तो लोग पूछ रहे हैं, क्वेरी आ रही है कि भाई क्या ये इसका जो है अब शेयर इसका बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा। तो देखिए नो डाउट कि कंपनी अच्छी है, बहुत शानदार कंपनी है। कुछ इसमें न्यूज़ भी आ रही है जिसके बेसिस पे हम कह सकते हैं कि हाँ कंपनी ये भी अच्छा करने वाली है। और देखिए मार्केट में जब ये पिचासी के आसपास शेयर था तब भी हमने आपको एक वीडियो बनाया था और तब से देखिए अभी तक एक सौ पचासी से एक सौ दस हो चुका है। तो लगभग लगभग पैंतीस से चालीस परसेंट की एक अपसाइड दिखाई है शेयर ने। तो आगे भी जो है इसका फ्यूचर बहुत शानदार होने वाला है, क्योंकि कहाँ कहाँ इसका देखिए मटेरियल यूज होता है, स्टील में कंपनी काम करती है और स्टील की जो है डिमांड इन फ्यूचर बहुत बढ़ने वाली है। देखिए इस कंपनी ने देखिए हमें पहले भी बहुत अच्छे रिटर्न दिए हैं। अगर हम बात करें इसके ऑल टाइम रिटर्न की, इस साल के अगर बात करें तो, तो पूरे साल में तो माइनस में ही है, लेकिन पूरे अगर मैक्सिमम चार्ट अगर देखें हम इसका तो अच्छा रहा है। कुल मिला के चौदह सौ परसेंट के रिटर्न हमें कंपनी ने दिए हैं। और अभी जो है देखिए ये चौदह सौ परसेंट, चौदह सौ अट्ठासी परसेंट बल्कि रिटर्न दिए हैं। अभी जो है इसके रिगार्डिंग एक न्यूज आ रही निकल के, वो देख लेते हैं अभी। तो अभी हम आ चुके हैं बीएसई की साइट पर और यहाँ देखेंगे देखिए इसमें नीचे कारपोरेट एक्शन में जाके तो ये देखिए कल के ही दिन अभी पाँच तारीख में पाँच दिसंबर को एक्विजिशन किया गया है। देखिए शेयर का ग्यारह लाख रुपए के शेयर उठाए गए हैं संजीव कपूर जी के द्वारा, इमीडिएट रिलेटिव्स है ना, इनका कैटेगरी पर्सन दिया हुआ है इमीडिएट रिलेटिव्स, तो कंपनी के रिलेटिव हैं ये और इन्होंने एक्विजिशन किया है कुछ शेयर्स का। तो अब जो है देखिए कंपनी में जो कंपनी को लोग अच्छे से जानते हैं वो इसमें अप-, अपनी होल्डिंग बढ़ाते जा रहे हैं। आप देखेंगे यहाँ डायरेक्टर हैं, इन्होंने भी एक शेयर उठाए थे, एक्विजिशन किया था, ठीक है, इन्होंने कई बार उठाए थे पहले, और अब जो है ये संजीव जी हैं ये भी उठा रहे हैं। तो बहुत शानदार फ्यूचर कंपनी का हो सकता है। तो अब देख लेते हैं देखिए वेदांता के बारे में। देखिए वेदांता पिछले कुछ दिनों से नेगेटिव में रिटर्न दे रहा है। अगर हम बात करें कल की तो लगभग डेढ़ परसेंट की गिरावट हुई। पाँच दिन में देखें तो लगभग साढ़े तीन परसेंट और एक महीने में थोड़ा सा पॉजिटिव साइन है, तो वहीं का वहीं है, ज़्यादा कुछ नहीं, फ्लैट है। छः महीने से ही फ्लैट है, कोई आपको बढ़ता हुआ ये दिखाई देगा नहीं शेयर। लेकिन अगर मैक्सिमम देखें तो देखिए लगभग आपके पैसा लगभग अट्ठासी गुना से ज़्यादा कर दिया है। और dividend तो इतना देती है कंपनी कि भर भर के देती है। और जो इसकी न्यूज, जो क्वेरी इसकी आ रही है वो यही आ रही है कि dividend कब तक मिल जाएगा। तो देखिए आप एक से दो हफ्ते वेट कीजिए और आपके अकाउंट में वो क्रेडिट हो जाएगा। मैक्सिमम जो डेट है इसकी 22 दिसंबर है, उससे पहले पहले ये सभी के अकाउंट में इसका जो dividend है वो आ जाएगा। तो अपना अकाउंट अपना चेक करते रहें सब। साथ ही साथ इसका एक नोटिस भी आया है, नोटिस आप देख सकते हैं। और 9 दिसंबर ये कल मीटिंग हुई थी, तो कल आया था ये। इसमें क्या हुआ था कि आपको पता ही होगा, पहले 500 करोड़ जो है कंपनी रेज करने के लिए सोच रही थी, 500 करोड़ रुपए का। अब ये 500 से 800 का तक कर सकती है। और देखिए 500 करोड़ तो इसका बेसिक साइज रहेगा और 300 करोड़ इसमें एडिशनल ये लोग कर सकते हैं इसको रेज। तो कंपनी जो है अपना जो है इसका जो वर्क है उसको एक्सटेंड करना चाह रही है, एक्सटेंशन कंपनी का करना चाह रही है कंपनी। तो बहुत ही शानदार ग्रोथ इन फ्यूचर कंपनी दिखाएगी। साथ ही साथ ये जो है उड़ीसा में भी एक अपना प्लांट लगा रहे हैं, वहाँ 1 लाख करोड़ रुपए लगभग ये इन्वेस्ट करेंगे। तो वहाँ से भी इसके लिए एक बहुत अच्छी गुड न्यूज़ यहाँ से आ रही है। इन फ्यूचर बहुत शानदार कंपनी ग्रोथ दिखाने वाली है। देखिए dividend तो कंपनी देती ही देती है, लेकिन dividend के साथ साथ ये ग्रोथ भी बहुत अच्छी दिखाएगी। आप एक साल दो साल वेट कीजिए, जस्ट शेयर का प्राइस डबल होता हुआ यहाँ से दिखाई दे सकता है। अब देख लेते हैं देखिए JSW Steel के बारे में। और इस कंपनी का अगर हम देखें तो ये भी कल माइनस में ही बंद हुई है, लगभग आधा परसेंट के साथ, और 5 दिन का रिटर्न में 2% माइनस। हाँ, एक महीने में ज़रूर इसने पॉजिटिव रिटर्न्स कंपनी ने दिए हैं और 6 महीने में भी तो कंपनी अच्छा करते हुए दिख रही है। लेकिन अभी जो है ये थोड़ा सा कंसोलिडेशन में आ सकती है कंपनी। अभी जो है पैसा ना लगाएं, 740 का अभी प्राइस इसका चल रहा है, जो एक थोड़ा सा हाई लेवल हमें दिखाता है। अगर ये आपको 680 से 700 के बीच मिले तो इसमें एक फ्रेश बाइंग की जा सकती है। और देखिए इसमें जो है लगातार प्रॉफिट बुकिंग चल भी रही है। जो इसके बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स हैं वो इसमें से प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं। थोड़ा सा इससे अभी बच के चला जा सकता है, ठीक है। अभी फ्रेश एंट्री इसमें थोड़ा सा अवॉइड करें। देखिए ये कंपनी है, ठीक है, JSW एम्प्लॉय हैं इसके, और ये जो हैं इन्होंने एक ये अपने जो शेयर हैं इनको सेल किया है और कल ही मतलब 6 तारीख को ये किया है। देखिए यहाँ आप देख सकते हैं ये 6 दिसंबर को मार्केट सेल इन्होंने की है। और इससे पहले भी अगर देखें आप तो यहाँ भी मार्केट सेल हुई है। देखिए 6 दिसंबर को ही 2 बार सेल हुई है ये, ठीक है। और इससे पहले अगर हम देखें, सॉरी, इसके बाद ये 8 दिसंबर को भी देखिए मार्केट सेल हुई है, ठीक है। तो इसमें जो है लगातार सेलिंग चल रही है, आप कहीं भी देखेंगे तो सेलिंग चल ही रही है कंपनी में। ये भी ये ऑफ मार्केट में देखिए यहाँ सेल किए गए थे 8 तारीख को ही। तो अभी जो है फ्रेश एंट्री को इसमें अवॉइड करें। नो डाउट कंपनी अच्छी है, इन फ्यूचर अच्छा करेगी, लेकिन फ़िलहाल अभी इसमें फ्रेश एंट्री के लिए मैं नहीं कहूँगा।
क्योंकि देखिए कंपनी के जो एम्प्लॉई हैं, जब एम्प्लॉई ही इसको सेल कर रहे हैं तो फिर कुछ ना कुछ तो दिक्कत होगी। और देखिए हैवी क्वांटिटी सेल कर रहे हैं, कोई बहुत थोड़ी बहुत नहीं, हैवी क्वांटिटी पैंतीस हज़ार तीन सौ बयासी शेयर, और कॉस्ट होती है इनके दो करोड़ उनसठ लाख रुपए के शेयर इन्होंने सेल किए। तो जब एम्प्लॉय ही सेल कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ तो बात होगी, शायद इसका रिजल्ट, रिजल्ट का वेट कर सकते हैं, कैसा आए उसको देख लें, उसके बाद फिर एंट्री लें। अब बात करते हैं देखिए अपोलो ट्यूब्स की। तो APL Apollo लिमिटेड ये एक मोनोपोली, इसका बिजनेस हम कह सकते हैं मोनोपोली का। और देखिए एक दिन में जो है पॉजिटिव रिटर्न है कंपनी के। पाँच दिन का अगर रिटर्न हम देखें तो पाँच दिन में भी हमें थोड़ी सी गिरावट दिखेगी दो परसेंट की, लेकिन एक महीने में ग्यारह परसेंट रिटर्न, छः महीने में तेईस परसेंट और पूरे साल में भी तेईस परसेंट है। तो अभी जो है कंपनी ऊपर की ओर भागने लगी है थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे करके। तो इसमें अगर फ्रेश एंट्री आप लेना चाहते हैं तो धीरे धीरे थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में, मान लीजिए जैसे आपने दस शेयर अभी लिए हैं तो लेने हैं मतलब दस शेयर, तो आप एक एक शेयर करके इसको दस बार में ख़रीदें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि अभी शेयर प्राइस भी काफ़ी अच्छा इसका बढ़ चुका है। तो और खैर फ्यूचर तो अच्छा है कंपनी का, लेकिन फिर भी थोड़ा थोड़ा करके ही इसमें कंपनी में शेयर में इन्वेस्ट करें। देखिए लॉन्ग टर्म में अगर हम इसका चार्ट देखें तो इक्यासी बयासी गुना लगभग पैसा कर दिया है कंपनी ने। आठ हज़ार एक सौ इकहत्तर परसेंट के रिटर्न है सिर्फ 2011 से लेके 2022 तक, 11 साल में अट्ठासी गुना पैसा। तो बहुत ज़बरदस्त कंपनी रिटर्न दे रही है, आगे भी दे-, देते हुए दिखाई देगी, लेकिन वही है कि अभी थोड़ा-थोड़ा ही इन्वेस्ट करें, थोड़ा सा करेक्शन कंपनी में आ सकता है। देखिए कंपनी की हमें रेटिंग में भी इसमें उछाल देखने को मिलेगा, और ये हो गई है हमें रेटिंग, पहले ए प्लस थी, अब हो गई है ए वन प्लस। तो बहुत शानदार कंपनी अच्छा इन फ्यूचर करने वाली है। रेटिंग भी हमें कंपनी की बढ़ती हुई दिखाई दी है। जो रेटिंग कंपनियां होती हैं इन्होंने इसको रेटिंग दी है और बहुत शानदार rating A plus sorry A one plus बहुत अच्छी रेटिंग एक मानी जाती है। तो इन फ्यूचर कंपनी बहुत अच्छा करने वाली है। मोनोपोली बिजनेस में काम करती है कंपनी, बहुत शानदार फ्यूचर में कंपनी दिखाएगी रिटर्न, और एक एक शेयर करके इसका आप ले सकते हैं। अब नेक्स्ट शेयर की बात कर लेते हैं mishtann foods limited. और इसको तो मैं आपको कई बार इसमें वीडियो बना चुका हूँ कि देखिए ज़बरदस्त कंपनी नज़र आती है, आगे इन फ्यूचर बहुत शानदार ये रिटर्न देगी। अभी कोई बाइंग करना चाहता है तो बहुत अच्छे प्राइस पर मिल रहा है, कर सकता है। रिटर्न की बात करें तो एक दिन में नेगेटिव, पाँच दिन में नेगेटिव, एक महीने में थोड़े से पॉजिटिव पाँच परसेंट के, छः महीने में नेगेटिव, ईयर टिल डेट में नेगेटिव, ठीक है।
तो नेगेटिव तो हैं लेकिन कोई बुरी बात नहीं है। और long term में देखें तो 528% के रिटर्न हैं। ये देखिए सिर्फ 2018 से 6 गुना अब तक पैसा कर चुकी है कंपनी। इस साल क्यों है नेगेटिव में वो आपको पता ही है कि रशिया और यूक्रेन की वॉर हुई और उसके बाद खैर शेयर पहले भी बहुत आगे बढ़ चुका था। यहाँ से आप देखिए डेढ़ रुपये से और अड़तीस रुपये पे, चौंतीस रुपये पर ये पहुँच चुका था। तो यहाँ से फिर कुछ करेक्शन तो आना बाकी था, ज़रूरी था, लेकिन अब जो है कंपनी बहुत शानदार करने वाली है। ऑटोमेटिक इसके प्लांट हैं सारे के सारे ऑटोमेटिक, और अपना जो बिजनेस है उसका एक्सटेंशन ये करना चाह रही हैं। अभी तक इंडिया में ही है ये बस, लेकिन अब जो है ये बाहर भी काम करना चाह रहे हैं अब। और इसमें जो मेन चीज़ है जो इसमें बताती है कि इन्वेस्ट करना चाहिए वो देखिए ये है कि कंपनी के जो प्रमोटर्स हैं डेली माल उठा रहे हैं, डेली। देखिए अगर आप देखें इसमें डेली 20 से 25 लाख रुपए का माल हर रोज़ ये उठा रहे हैं, मार्केट पर परचेज ये कर रहे हैं। देखिए यहाँ पर देखेंगे आप, और ये कब से कर रहे हैं, नीचे देखिएगा लगातार यहाँ से देखिए 15 नवंबर से, ठीक है। और ये गौरी शंकर जी ही हैं इसके जो प्रमोटर हैं, प्रमोटर और डायरेक्टर, ठीक है, ये हैं ये रवि कुमार गौरी शंकर जी हैं, ठीक है। इन्होंने देखिए डेली माल उठाया है यहाँ से, पहले 15 को उठाया, फिर 16 को, 17 को, फिर 21, 22, 23, 24, 25, 29, 29, 30, तो मतलब डेली ये माल उठा रहे हैं। डेली अपना जो शेयर होल्डिंग है ये बढ़ाते जा रहे हैं अपनी इसमें। और बस ये है कि जिस दिन मार्केट बंद होता है उस दिन ये भी आराम करते हैं, लेकिन उसके अलावा जैसे ही मार्केट खुलता है अगले दिन 20 से 25 लाख 30 लाख जैसे भी इनका हिसाब होता है अपना ये माल उठा लेते हैं। और अगर इनका एवरेज प्राइस देखें आप तो ये नौ रुपये के आसपास ही उठाते हैं इसको, नौ साढ़े नौ सॉरी साढ़े नौ से दस के बीच जैसे ही इस प्राइस पे इन्हें मिलता है ये रोज़ माल उठा ले रहे हैं। और इसी वजह से अभी शेयर तो खैर नहीं बढ़ रहा है, लेकिन जब बढ़ेगा देखिए अगली बार शेयर होल्डिंग पैटर्न इसका आएगा तो बहुत शानदार प्रमोटर होल्डिंग में हमें जंप देखने को मिलेगा और शेयर भी बढ़ता हुआ हमें दिखाई देगा ये। अब बात कर लेते हैं अपने लास्ट स्टॉक के बारे में जिसका नाम है Narmada galentine लिमिटेड। और देखिए 10% का सर्किट मारा है इसने, सौ रुपये का इसने dividend की घोषणा की है। और अगर इसका शेयर प्राइस देखें तो ये चार सौ चौबीस रुपये हो चुका है, चार सौ चौबीस रुपये, जो कि इससे पहले 290 था। जो ये dividend की घोषणा हुई उसके बाद सीधे 424 हो गया है। तो अब देखिए इसमें बहुत ही एक तकड़ी गिरावट आ सकती है। जैसे ही ये जो रिकॉर्ड डेट है इसकी वो है शायद 19 या 20 दिसंबर, उन्नीस या बीस दिसंबर इसकी रिकॉर्ड डेट है और उसके बाद इसमें देखिए बहुत तगड़ी एक गिरावट आएगी, निकलना भी इससे मुश्किल हो जाएगा। तो अभी बताता हूँ, जिसने भी रिटर्न ले लिया है अच्छा वो निकल जाए। एक सौ दो सौ नब्बे पे जिसने ख़रीदा होगा देखिए तो उसको एक सौ चौंतीस रुपये का प्रॉफिट तो वैसे ही हो गया होगा। तो अब निकल लें इसमें से, ज़्यादा लालच ना करें, नहीं तो फंस सकते हो इसमें। क्योंकि सबसे देखिए सबसे बड़ी बात है कि दो सौ छप्पन करोड़ की एक माइक्रो कैप कंपनी है, बहुत छोटी कंपनी है और इससे पहले कंपनी में कभी भी ऐसा उछाल नहीं आया। यहाँ देखें आप चार्ट को, तो एकदम से यहाँ से ये 232 था, ठीक है, 28 था ये, 228 या 32, और इसके बाद सीधे ये 424 पहुँच गया है एकदम से। तो यहाँ देखिए बहुत दिक्कतें इस कंपनी में दिखाई देंगी, ये ऑपरेटर गेम हो सकता है, फंस सकते हैं आप इसमें। हाँ, जैसे ही नीचे आए ये आपको ढाई सौ, दो सौ, ढाई सौ के आसपास अगर मिले तब ले लीजिएगा, लेकिन फ़िलहाल अब इसमें से जिसने भी प्रॉफिट बुकिंग करनी है कर लीजिए, वरना बहुत लंबे समय के लिए आप इसमें फंस सकते हैं। और खैर कंपनी ठीक-ठाक दिखाई देती है, लेकिन इतना तगड़ा जंप कभी कंपनी में नहीं आया, सिर्फ इसी वजह से आया है क्योंकि इसमें जो है सौ रुपये का dividend आ गया है और लोग इसमें लालच में इन्वेस्ट कर रहे हैं। कंपनी का प्रमोटर होल्डिंग पैटर्न अच्छा दिखाई देता है, पचहत्तर परसेंट प्रमोटर्स के पास है, लेकिन फिर भी अब जो है कंपनी बहुत ओवर वैल्यूड हो चुकी है, तो इससे आप दूरी बना लीजिए। अगर दोस्तों फिर वीडियो देखिए पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।